अफिसेल यूटूब चैनल पर आज का हम लोग टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं अपना पाइप एंड सिस्टन वैसे हम लोग टाइम डिस्टेंस टाइम एंड वर्क कल टॉपिक कम्प्लिट कर चुके हैं लेकिन कुछ टॉपिक आपके मतलब कुछ कॉंसेप्ट आपके बचे पहले आज हम लोग यह चोटा सा टॉपिक कम्प्लिट करेंगे ठीक है और इसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे जो कल जो कॉंसेप्ट आपके टाइम एंड वर्क के छूट गई है वो कॉंसेप्ट आज हम लोग यहां पर डिसकस करेंगे ठीक हैं तो एक बार जल्दी से टाबलोक सेयर कर दो आपना चाहिक को फिरी स्थकर एक फिर हम लोग अपना आज का यह सेशन आप मही केल कविता ठाकौर ठीक है क्लास कब तक स्ट कस्टक होती है क्लास पले आपकी 12 वजह से श्टार्ट टीए और अगकी कभी एक-दू मिनिट का लेत हो जाती है ठीक अपकी आपकी क्लास का हमिंक बारा वजे librarte के बीच में है है कि यह कुछ और नहीं आपके टाइम एंड वर्क का ही एक तरीकी से आप रिविजन बोल सकते मतलब जितनी चीज़े आप लोग पाई टाइम एंड वर्क में पढ़के आए हो जो कॉंसेप्ट आप वहां पर यूज करके आओ सभी के सभी आपको यहां पर लगाने जैसे समझो हम लोग ने जब टाइम स्पीड डिस्टेंस पढ़ा था तो मैंने बोला था कि यह आपका में टॉपिक होता है इसके सब टॉपिक दो आपको मिलेंगी क्या एक रेल गाड़ी दूसरा आपका बो टैनिस्ट्रिम इसी तरीके से यहां पर जो टाइम एंड वर्क होगा यह आ क्या एकाडमी काम को इतने दिन में करेगा दूसरा इतने दिन में करेगा mmicking से यहां पर अदमियों की आपने कारी चमता निकाली पड़ेगी ऺंगे सारी हं वहाँ पर किसी ने काम बिगाणा नहीं था आपका काम बिगाणा मतलब जैसे कोई काम जैसे यहां बिगाणने वाले चीजें हो गया कि तो हieve भरोगे तो तंकी को आपको खाली भी करना पड़ेगा बस यह concept थोड़ा सा आप लोग याद रखना खाली करोगे मतलब उस रेट को आप लोग निगेटिव मानोगे ठीक है तो यह concept थोड़ा सा आपको याद रखना है बाकि ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो आप लोगों ने time and work में ना पड़ी हो और यहां पर जो आपकी यूज होने वाली है चलो स्टार्ट करते हम लोग अपने पहले सवाल से सुरुवात बिल्कुल बेसिक से करेंगे जैसे आपका पहला सवाल पहला सवाल क्या तीन पाइप ABC किसी खाली टंकी को 12-15 और 18 घंटे में भर सकते यदि तीनों पाइप एक साथ खोल दिये जाए तो पूरी टंकी कितनी देर म से निपने भर जाएगे बताँ से यार ऊतलु शेयर कर दो वीडियो को एक बार लोग यहां। अब देखें यहां पर जैसे यह हैं यह आपका भी हो जाएगा और यह आपका सी हो जाएगा यहां पर कितना आएगा 12 ठीक है यहां पर कितना आएगा आपका 15 और यहां पर कितना आजाएगा आपका 18 यह टाइम देखें रखा एक काम करो आप इनकी कारी चमता निकालो मतलब तो इनकी रेट निकालो 12 15 और 18 इनका एल्सीम लोगे तो कितना आएगा 180 180 लेने ठीक है अगर 180 ले लिया है तो एक काम करो रेट निकालो 12 से काटो 12 12 12 15 15 15 15 15 15 दूनी ठीक है और यहां पर आपका अठार दस यहां तक पर दिखत परेशानी अब एक बात बताओ जब तो तीनो नल एक साथ भरेंगे तो यह एक समय में पंद्रा पानी यह बारा पानी और यह आपका दस पानी भरेगा तो तीनों मिलकर एक समय में 37 पानी भरेंगे तो यहां पर टोटल कितना टाइम लगना चाहिए 180 बटे 37 ठीक है मतलब कितनी बार जाएगा चार बार तो सम्थ कि यहां तक कोई दिक्कत परेशा नहीं बिल्कुल इसी टाइप से आपको पूरे चैप्टर को सॉल्व करने हर चोटा टाइप बहुत चोटा टॉपक है यह पाइप एंड सिस्टम और आज हुम लोग सारी टाइप मतब सारी वेराइटी के सवाल यहां पर आज कर लेंगे एक टाइम भी निकालेंगे टंकी का कैपसिटी पूछेगा कि कितने लीतल की टंकी है वह भी बताइए सारी चीदा अग्रों देखने वाले हैं जैसे अगला सबाल कितने समय में खाली करेगा थे हैं है कि सबसे पहले क्या करोगी और आंसर तो आप प्लों के आनी रहें यह पोसिस किया करो के सबसे पहले आंसर ला पाओ जैसे आप सवाल देखते हो ना अपने स्क्रीन पर तो कोसिस करो सबसे पहले आंसर सॉल्व करो और उसका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में दू सबसे पहले कि अभी तक किसी का भी आंसर नहीं आया है और चलो एक बात बताओ यहाँ पर एक कितना टाइम देके रख़ए आपको साथ ठीक है वी का ताइम यहाँ पर कितना देके रख़ए आपको 75 पाइप सी निगेटिव पाइप होगा ठीक है सी का आपको नहीं पता और यहां पर अगर तीनों को एक साथ खोल दोगे ए बीसी तो कितने समय में भरेंगी पचास मिनेट में भरेंगी सबसे पहले आप क्या करोगी यहां पर सबसे पहले आप करोगे क्या इनका टोटल वर्क टोटल वर्क कितने आएगा आपका तीन सो ठीक है तो यहां पर एक बात बताो कितने अगर बरीजाएगी nine अब नौ में से अगर पानी टंकी में गया किवल 6 तो 3 पानी का गया 3 पानी बह गया 3 पानी बह गया मतलब निकासी नल का आपको रेट पता चल गया वो कितना है आपका 3 अब एक बाद बताओ 300 लिटर की टोटल टंकी थी तो यहां पर टोटल टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी 100 अमय में मतलब option number 20 सवाल का क्या हो जाएगा correct answer है कि यहां तक कुई दिक्कत परेशानी option number 20 सवाल का क्या होना चाहिए correct answer अगला सवाल एक नल किसी टंकी को एक गंटे में खाली कर सकता है दूसरा उसे तीस मिनिट में खाली कर सकता है यदि दोनों एक साथ कर दिये जाएं तो टंकी खाली करने में कितना समय लगेगा भरी टंकी को खाली करना है बताओं सारुक खान सारुक खान आ जागे क्लास में आज तो आर्यन खान की बेल की सुनवाई है ना सारुक खान क्लास में क्या कर रहे हैं रितू राठा और विक्रम कुमार राजेश जाट रोज कितनी देर पढ़ना चाहिए पूरे दिन आप किताब लिए बैठी ही रहों के लिए बेठी हैं कि सो भी रहे तो भी किताब आंत में होने उनी चाहिए क्टाब नहीं चोड़ने चाहिए अ युट को कि ठीक है और जब सामके आठ बज्जा है ना किताब हाथ में लिए लिए फिर आ जाना भाइसा बापस एंपी परिच्छा की यूट्यूब चैनल पर क्योंकि आठ बजी आज आपका क्या है नॉन वर्वल रिजनिंग का मैरेफन क्लास जिसमें पूरा आपका मैरेफन में नॉ नॉर्वसरा नाले से भरी टनकी को त्यीस मिनिट में खाली करेगा सबसे पहले आप टोटल वर्व निकालो कितना आएगा अपका 60 यह टनकी का कैपिसटी रेट निकालो就要 pa kitsap आपर मिलेगा मायनस का दू यहां पर पर दो नूर मिल जाएंगे तो माइनस का तीन माइनस का तीन मतलब मैं फिन की रेट से खाली करेंगे तो यहां पर कितना हाएगा तीन दूनी 6 मतलब 20 ej इस सवाल का करेक्ट रॉकर नहीच है यहां तक के दिखगग में है अ क्लियर बीस आना अच्छे 180 क्यों ले लिए टाइमेंड बर कितना लेंदी क्यों बना रहे हों किवल साथ से आपका काम हो जाएगा ऐसे तो 90 माल लोग अगला सवाल अब सवाल स्टार्ट करने से पहले आप लोग एक बार देख लो अगर आप लोग नए जुड़े हो इस चैन चैनल के साथ कर सकते हूं और ठीक है अगला सवाल दोड़ा एक टंकी नल के द्वारा 12 गंटे में दूसरा नल के द्वारा आट गंटे में भरी जा सकती है उन्हें अश्च ढ़ंगा तक खुला रखा जाता है तो टंकी अ को बताने कितना भाग टंकी का भारा हुआ भाग कि पताओ अब एसे ही करते थे क्या हाँ भाइसाम मैं तो सारे दिन किताब आतमें लिए रहता था सारे दिन भले खोलता नहीं था लेकिन किताब हाथ में होनी चाहिए तो है जैसे घरवालों ने देखा किसां किताब खुल तरह अधियर के चाहिए सन्गार की यह कितने समय में आँ त Nej कि दूसरा आठ गंटे मैं तो सब्से पहले क्या करोगे तंकि का आप टोटल व्रक निकालो क्या एंसे निकालोगे तो बारा और आट का एलसे हम ले लो कितना आएगा 24 यही आएगा अगर तोटल वर्ग आपका टंकी का टोटल कैपेसिटी 24 आया तो रेट निकालो बारा से काटो के बारा से काटो के आठ ती चौह यहीं आएगा ठीके अब एक बात बताओ डाइगंदे तक के वर टंकी को लि अगर एक साथ वरेंगे तो और ऐसे यह धाई गंटे तक चलाए जाएंगे तो कितना वरेंगे बार 25 पंजी 125 मतलब 12.5 यह तंगी आपकी भरी होगी कितने मैं से भरी होगी यह तंगी भरी होगी आपकी 24 में से पॉइंट अटाओगे तो जीरो में से ठीक है पांश से काट ओगे पांच दू नी 10 5525 तटीक है तो यहाँ पर कितना हैगा 25 बटे सबना चाहिए करेक्ट अंसर लिटी निया मार्टी आखनगत भलती हो है कौने प्रेंस अब दृच्छी तरील सब्वाब मतइब क्लें जेज़ने हैं आपको यह बता हमें पटन्ड की का कितना भाग वगा साड़े वाग ₹ वर अख वरा है तोटल आपके टंकी का कैपिसिटी कितना है 24 24 में से बढ़ाएं कि यहां तक कोई दिखत परिशान नहीं कि दीपक महरा सर एडवांस की कुश्यन भी बढ़ाना बढ़ाना के पढ़ाना टॉप 45 mm रिकॉर्डेड वीडियो देखता हूं आधी चीज़े तो आपकी उपर से निकल जाती है बना आप लोगों की मुझे अनूप सिंग सर एडवांस मेंच कप पढ़ाएंगे पहले भाई आपका नौबा देन है और नौ टॉपेक आपके कंप्लीट हो गए ठीक है यह जैसे आपका कंप्लीट हो जाएगा आर्थमेटिक क्वांट जैसे आपका खताम हो जाएगा एडवांस पर आजाएंगे एडवांस भी पढ़ेंगे दिवालियों में घर की सफाई होने लगी है चलो पानी की एक टंकी में दो वटे पांच भाग पानी बरा हुआ है उस टंकी को भर सकता है ठीक है जबकि भी इसे च्छे मिनिट में खाली कर सकता है यदि दोनल खोल दिये जाए तो आपको बताना है कि कि तने समय पूर्णता भरेगी या फिर खाली हो जाएगी कि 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 सबसे बेले बात बता पानी के टंकी मैं तो प्रटे पाँच भाग भरा है कि तो इस Tंकी को दस मिनिट में भर सकता है दस मिनिट में भर सकता है मतलब अगर दो बटे पांच टंकी आपकी भरी होई है तो तीन बटे पांच खेर इसका तो मुझे कोई रॉल लग नहीं रहे एक काम करो यहां पर यहीं से सुरुआत करो कि ए 10 मिनिट में भरेगा बी उसे 6 मिनिट में खाली कर देगा ठीक है याँ पर कितना धैगा-3 ठीक है कि और दो बट्टे पांच तंकी का पानी भरा हुआ है अगर भरा हुआ है तो यहां पर85 अगर भर ब्लबेल से आपको खाली करना अग्याक श्ुर今天 करना मतलब6 पूरी तंकी ऐपकी ख़ाली हो जाएके majestic कि आपको काली मिलेंगी मतला इस सवाल क्या हो जाएगा करेक्ट अंसर हमश कि यहां तक कोажи दख्रत प्रेशा निन अंबपर एस सवाल क्या होना चाहिए करेक्ट क्या आंसर है है कि ठीक है चल आगे बढ़ें अगला अगला एक पाइप इसी टंकी को पाँच गंटे में पानी भर सकता है इसी टंकी को कोई दूसरा पाइप चार गंटे में खाली कर सकता है यदि टंकी पूर्टाय भरी हुई है तो दोना पाइप एक साथ पूल दिया जाए तो टंकी निम्न समय में खाली हो जाएगी मतला आपको बता डिनी इसे चार घंटे रखाली कर दें सबसे आप क्या कर होगी अगा ठीक अ किम चाल होगे या ढफिक का टूटल डोगे पान February 24 ऐगा से कि अपर इन यहां पर निकाल होगे तो यहां पर चार देखाल का क्या होनाच जह दो करेक्ट अंसर में अब बताओ यहां तक निकता ठीक है रोहित इलाजेत थीक है और बताओ और को देक्त परशाण कउखें करिपा रूहित परियौ तो छलो आगे वादे है अगला जब के अगला सेवाल एक पंप किसी टंकी को दो घंटे में भर सकता है टंकी में पानी चूने से इसके भरने में धाई गंटे लगते हैं दो सब्सक्राइब हुई टंगी पानी चूने के कारण कितने समय में खाली हो जाएगी बताओ गजब समस्या है कि सब लोग सफाई में लगी है हाँ मुझे भी लग रहा है कि दीवाली की सफाई आपके घर पर चालू हो चुकी है कि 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 अगे नहीं आया किसी का क्या अंसर सारुख खान का अंसर आ गया भाई सारुख खान आपके बेटे की जमानत की सुनवाई है आप गए नहीं वहाँ पर सरी यह प्रश्म कहां से लाते हैं मिठाई की दुगान से हैं कि देखो एक बात बताओ एक टंकी को कि बरने में दो गंडे का समय लगेगा लेकिन रिसाब वहने की कारण टंकी मतलब ए और वी साथ में भरेगा भी और खाली भी होगा तो दो सही एक वटे तीन दो से समय में टंकी आपकी भरेगी तो आपको यह बताने कि जो निकासी नल है जार रिसाब का जो आपका रास्ता है उस रास्ते से पूरी टंकी आप कितने समय में खाली करोगे तो एक कांब करो यहां पर सबसे पहले आप सब ना मिलेगा टंकी का टूटल कैफिसिटी चाउदा ठीक है चाउदा मिलेगा तो एक काम जरू इस दो से आप डिवाइड दे दो कितने जाएगा साथ इस साथ से डिवाइड दो बर जाएगा दो और तीन 6 मतलब यहां पर एक बात बताओ अगर मैं पहले नल को खोलू तो साथ कि भर सकता हूं लेकर जैसे मैंने दूसरा नल भी खोल दिया तो कि यहां बह गया और उस बहाव का आपको बहा चल गया मतलब डीकी रेट आपको पता चल गई हुआ paragraph बताओ चौर्द लीट कि यहां तक कोई दिक्कत परेशान नहीं कि क्लियर नंबर डीट सवाल लेका क्या होना चाहिए करेक्ट अंसर रादे स्याम यादव कि संजय सोनी ठीक है सब सर आप इतना जल्दी टाइम बर्ग कैसे निकाल लेते हो प्राची पमार बेटा प्रेक्टिस आप करोगे तो आप भी निकाल लोगे इसमें क्या बड़ी बात है प्रेक्टिस आप जो महीनों में कभी कवार एक बार प्रेक्टिस करते हैं मेरी प्रेक्टिस आपके सामने डेली चलती है आप ऐसे डेली प्रैक्टिस करो तो आपका भी निकल आएगा ठीक है चलो आगे बढ़ें अगला सब्सक्राइब दस कुश्चन के बाद अभी दस कुश्चन तक मैं आपका केबल रिपीजन करा रहूं दस कुश्चन के बाद मैं थोड़ी सी स्पीड बढ़ा अभी आपके सामने कौन सा है आठवे नंबर का ए और भी एक बाल्टी को भरने में 15 और 12 और 15 लेते हैं यदि खुला यदि दोनों खुल है दोनों खुल दिये जाए ठीक है थोड़ी मिस्टेक है और एक तीन मिनिट के बाद बंद कर दिया जाए तो भी उस बाल्टी को भरने में कितना और समय लेगा सबसे पहले एक बात बता हूं ए और यह सारी कंडिशन सारी क कंडिशन आप पढ़ चुके हो कहां पढ़ चुके आप लोगे सारी कंडिशन अब टाइमेंड वर्क में पढ़ चुके हो तो यह बारा और यह आपका पंद्रा टूटल वर कितना आएगा आपका साथ ठीक है रेट कितनी आएगी भाई सब यहां पर बारा पंजे साथ चानी कितना आपका 33 ठीक है अब एक को बंद कर दोगे तो बी उस टंकी को कितने समय में भरेगा बी किस टंकी को चार की रिट से भरेगा मतलब देटीस अ बटे चार तो यहां पर क्या करोगे चार अठ्ठे बट तिस एक बटे चार एक बटे चार को मिनिट में चल आगे बने अगला सवाल कि एक किसी हौज को नल तो चार गंटे में भर सकता है तो फूरे हवे को olsun को नल को एक साथ ठोल दिया जाए तो होज को कितना समय लगेगा भरने में बता है कि टोटल वर्क इतनी जल्दी आ जाता है आपको पूरा गुड़ा इसलिए पूरा करना पड़ता है लेना पड़ता है क्योंकि आप लोग वीडियो को नहीं करते हो शेयर करोगे नहीं करता हूं वीडियो को इसलिए मेरा एलसीम जल्दी आ जाता है ठीक है आप लोग भी करोगे तो आपका एलसीम जल्दी आ जाएगा चौविस टोटल वर्क निकालो गई तो कितना आएगा आपका चौविस इनका एलसीम ले लो आट छे और चार यहां से देफूँगों यहां से चार से गाटों चार ची चौविस चैसे चार और आठी चौविस और यह भी निगेटिव होगा ठीक है तीनों नलों को एक साथ पानी का बनेगा साथ पानी का बनेगा मतलब छे और चार दस ठीक है और यहां पर साथ पानी जाएगा तो चौविस लीटर की टैंकी थी साथ की रेट से आपकी भरी जाएगी तो बताओ भरने में कितना समय लगेगा एक बात बताओ साथ तीन इक्किस ठीक है तो यहां पर कितना बचेगा तीन इक्कीस और तीन आपका 24 बटे साथ यहां पर कर लो आप मल्टिप्लेड वही साथ साथ से काटो की कितनी बाद जाएगा दस तीन तीन 27 के सम्तिंग आना चाहिए ठीक है आप एक काम करो तीन 27 के सम्तिंग लिखो कैसे कि यहां पर तीन 638 ठीक है और यहां पर आपका साथ साथ से काट वे साथ दूनी चाहुदा चाहुदा मतलब साथ चालिस साथ पंजे पैंतिस मतलब 26 कर लो तीन 26 ऑप्सन नमबर भी यह आपका अंसर हो जाएगा अब बताओ यहां तक कोई दिक्कत पर रहे सानी ऑप्सन नमबर भी सवाल का क्या होना चाहिए करेक्ट अंसर मिनिट्स नहीं कल पर रहे कल पर है मतलब चंदा याद अब ठीक है चलो बढ़े आगे अब यह सवाल तक हम लोग आराम से चलेगी इसके बाद थोड़ी से हम लोग को इस पीड़ानी पड़ेगी क्योंकि यहां तक क्या सफर केवल आपका ठीक है आधा यति िफिट एक तेंगी को प्रतिकी तीछ रूप से दस पीस और 30 मिनिट में धरते हैं एक निरिगम पाएप फूरे टैंगे फोशी मिनिट सब्सक्राइब लेंग्वेज अच्छे से पढ़के समझ लेना बाखी सवाल में कोई दम नी होगा कि यह सबसे पहले बात बताओ यहां पर कि आएगा 10 ठीक है यहां पर कितना आएगा आपका 20 और यहां यहां पर कितना आएगा अपका यही होगा ठीक है अब रेत निकाल निकाल लोगी तो यह 29-15 ठीक और यहाँ पर कितना यृटा हो की साथ टंकी तो साथ की रिटस से भरेगी तो अब बताओ यहां ता कोई दिक्कत परेशान नहीं अब आप लोगे सिखायते कभी कंप्लेट ही नहीं होती है गुरुदेव आरस अगरवाल की बुक करवादो कंप्लेट हुआ पहले जो पढ़ा रहे बहुत पढ़ा दो आरस अगरवाल की किताब भी कर लो आप सारदा की भी कर लो सब करलो आप और अब ही जो पढ़ा रहें तो फिर मिक्सप कुशन करा दो प्रीवेस हैं करा दो चलो पड़े आके अब थोड़ी से आप लोग स्पीड मेंतेन करना कमें घंब हो छुए थोड़ा सांव लोग न आप इस पीड बढ़ाएंगे ठीक के बेसीक वैसिक सारे सवाल आप लोगेशचींस्याफ अब अब स्टार्ट करने से पहले अपनी स्पीड के कुशिन्स तो एक बार आप लोग देख लो अगर अभी तक आप लोग ने MP परिच्छा के application इस्टॉल नहीं किया है तो एक बार आप ऐसे install करो playstore पर जाके और यहां पर आपको देना है पांच rating इसके बाद इस application पर यहां पर MP परिच्छा से कोई भी आप टेस्ट वेपर हो वीडियो कोर्स हो लाइक कोर्स हो आप परचिस कर सकती हो बस एक reference को डियूज करना क्या SOM SIR 4G ठीक है इससे मिल जाएगा आपको क्या 40 परसेंट का डिस्काउंट ठीक है SOM SIR 40 से चलो अब आप लोग तैयार हों कि सर इसको बोलते हैं डिमांड मेगा मोक टेस्ट कब होगा अरे भाई विश्नु बिल्कुल होगा जरूर होगा सटर्डे को आपका लाइफ पोल टेस्ट है लिंक अभी कि आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी ठीक है सटर्डे को हम लोग एक सेशन रखेंगे धाई बजे से उसमें आपका लाइफ टेस्ट होगा उसमें आपको अपना आंसर पोल के माध्यम से बताना है ठीक है बहुत मजह आएंगे वह क्लास आप लोग जरूर अटेंड कर रखिए अभी से आप लोग मेंट को सैट कर सकते हो वीडियो को लाइक कर सकते हो अगर सेर करने का मौन हो सेर कर सकते हो ठीक है कि और हां सटार्ड़े को आपका मैंस का है उससे पहले फ्राइडे आएगा फ्राइडी को आपका रीजनिंग करेगा सटार्ड़े को मैंस फ्राइडे को रीजनिंग चलू दूसरा पाइप जान देते हैं कि यहाँ परने की में दो पॉखे हुए। सबसे पहने कि कितने समय में भरेगी आठ दूसरा निकासी का निकासी का है कितने समय में खाली करेंगा पाँच ठीक है टोटल वड़क कि कितना अगा 40 कितना आएगा 40 रेट निकालों तो कितना आएगा आपका 5 और यहां पर 8 ऐह थीज़ोर से का रही तों यहां पर टोटल को है अब बरने के लिए कितनी है यहां खाली करने के लिए कितनी है थीज लुड़नों या फाल थो प्राणर्म में चार मिनिट तक दोनों पाइप को खोल दिया जाता है इसके बाद तीसरा फुला जाता है तीसरे पाइप के खोलने के बाद कितने समय के बाद टंक ही आपकी खाली हो जाएगे बताओ कि सर्जी टेस्ट में लाइव रेंकिंग बताएंगे क्या अरे बिल्कुल बताएंगे भाई साथ अगला सवाल 15 मिनिट में इसरे साथा प्था मिनिट में भलेगा कि तीसार में आप तो यह पांच मिनिट में खाली करेगा मैं आपको अमन सर्गा नंबर देदूगा जो भी आपका डाउट रहा करें जो भी आपकी चीज़ रही रहा करें आप डारेक्ट ने कॉल किया करो 24 लाइब टेस्ट वो कुछ भी हूँ आप डारेक्ट ने कॉल करो कभी भी करो ठीक है कल आपको नंबर देदूगा मैं तो यहां पर इनका टोटल कैफिसिटी कितना आएगा हां लेकिन कल नंबर अमन सर नंबर मिलेगा तब यह छोटा परिवार इना है लुए फ़की ने कि ठीक है तीन सो पार हो जाएगे ना अपर उसनल में आपका अनंसर का नमबर बिलुआ आप डारेक उनसे बात करूं बहुत अच्छे इंसान हैं पंद्रा दूनी तीस दस तीन तीस पांच छे तीस ठीके अब क्या करोगे अगर दोनों को खोलोगे तो यहां पर पांच और यहां पर आ तो यहां तो यहां तक को बारा मिनिट और अठारा मिनिट में भर सकते हैं दो मिनिट तक दोनों नल टंकी में खोल दिये जाते हैं तथा इसके बाद पहले नल को को बंद कर दिया जाता है इसके बाद तंकी कितने समय में भर जाएगी बताओं phi कि यहां पर अगर देखोंगे यह ओगा आगा मिनिट में भरने वाला ही होगा आपका चला मिनिट में थम्की कूंघ कर तोटल को रोगा आपका 36 यहां पर कितना आगा बारत तीन चाथारा दो निग चाथ अब बताओ दो मिनिट तक दौनों नलों को एक साथ आपने टंकी में खोल दिया मतलब एक समय में कितना पांच और यहां पर दो समय में कितना हो जाएगा दस यहीं होगा तता इसके बाद पहले नल को बंद कर दो मतलब 10 टंकी आपकी भर गई बची टंकी कितनी आपकी 26 पहले नल को आप बंद कर दो अब क्या होगा इसके बाद दूसरा नल आपको भरने को मिलेगा मतलब दोखी रेट से तो आंसर कितना आएगा आपका 13 मतलब और अपसर नंबर भी ठीक है ऑप कि 70p दावल पानी आथा है उसका आदा भाग भर भरा होनी पर उसमें कितना पानी यह वाद ऐस बताओ 15 लेट यह व्यूंड है अपका 140 आदा भाग पूछा जाए तो आदा भाग मतलब 120 है ठीक है तो 120 आपको बताना है ठीक है आदा भाग 120 का आएगा चलो आगे बढ़े अगला सवाल दो नल ए और बी किसी होज को 30 और 40 मिनिट में भर सकते हैं तीसरा नल सी उसे 50 लिटर प्रती मिनिट की धरते पानी बाहर निकालेगा यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी एक गंटे में ठीक है एक गंटे में भर जाएगी तो आपको बताने पूरे होज क कि धारिता क्या होगी बताओ कि अ कि अ कि अ कि अ कि तब से पहले यहां पर देखोंगे तो एक ठीक है और यह आपका भी यह कितना आएगा तीस और यह कितना आजाएगा आपका 40 यह होगा ठीक है तीसरा नल से 50 लिटर सी का आपको टाइम लिए रखा है लेकिन हां पचास फ्रती मिनिट पचास लिटर में मैं 2 मैं तरगे रखा है ठीक है और तीनों नलों को गर एक साथ कोल दोगे और याजिक गंटे में शक्राइगे तो 100 मिनित में टंके आपकी बर जाएगे मिनिट में सब को रखो तो टाइम ठीक है टोटल वर कितना आएगा 120 говорить中國 को 120 कि 120 आगया थीक है यहां पर किना रेट निकालो रेट निकालों कि तीन से काट्व चार बार जाएगा चार से काटों तीन जैगा और यहां पर कितना अगा जोगत कि अब खुद समझना अगर यह मिलकर टंकी को भरते तो साथ लीटर एक समर्मण पानी जाता है मतलब साथ की रेट से पानी भरते और यह भाई साब कियोड दो लेटर पानी टंकी में जा रहा है मतलब हुआ क्या डालना था साथ और पहुचा केवल दो मतलब कहीं न कहीं पांच पानी बह गया होगा या फिर पांच पानी का रिसाव हुआ हो पांच पांच की रेट से पानी आप बहाए अब खुद बताओ 120 लीटर पानी पांच की रेट से बहाओगे तो टोटल कितना 24 मिनिट में पूरा टंकी आपकी खाली हो जाएगे मतलब पूरा टंकी आपकी खाली हो जाएगे तो यहां पर क्या करोगे आप ठीक है तो यहां पर करना क्या है आपको एक मिनिट में कितना जा रहा है पचास तो यहां पर कितना जाएगा आपसा 24 तो यहां पर कितना आएगा पांच शार बीस दो कहरी करों पांच दुने दस और दो बारा मतलब टंगी का लीटर होगा वो कितने का आओगा option नमबर एक हैं बारा सो का हजार गलत आंसर कि अगर को यहां का को दिक्षत परेशानी option नमबर एस सवाल का correct अंसर अगला सवाल है थीन पाइप ABC एक टंकी को 10 12 और 15 घंटे में भर सकते हैं पहले पाइयप है पहले खाली टंकी को ए सब्सक्राइस को खोला जाएगा उसके बाद बी को भी खोल दिया जाएगा तथा एक कार्रेत्थ होने पर दो घंटे के वाद सी को भी खुल दो पूरी टंकी भरने में आपको बताने में कितना समय लगेगा बताओ अरे अभी ऐसे सवाल और करवाएंगे आप लोड मतलो टंकी का जो कैफिसिटी आएगा ने इस टाइब के सवाल और करवाएंगे समझो यहां पर ए यहां पर भी और यहां पर आपका सी यह दस यह बारा और यह आपका पंद्रा आज की क्लास के एक भी कुश्यन आपका बाहर नहीं जाएगा पाइप एंड सिस्टन का आएगा तो इसी में से आएगा नहीं तो आपके एक्जाम में कुश्यन ही नहीं आएग यहां पर साठ फिक है बस जितना भी Maximum लेवल हो सकते खोई भी मैजिम मो भी एकला कर देखिए लिए उस Maximum लेवल तक हम सवाला करने बाले हैं तो यहां पर क्या करोगे रेट निकालोगे तो आएगा कितना आपका छे-च्वच," पाँच रेट निकालोगे चार, अब समझो, पहले खाली टंकी में A को खोला जाता है, मतलब हुआ क्या बिटा, आपने क्या किया, पहले A को खोला, ठीके, एक घंटे के बाद आपने क्या किया, B को भी खोल दिया, मतलब A तो ओपन था, इसके बाद B भी ओपन कर दिया, और 2 घंटे तर, मतलब 2 घंटे होगा दूसरे गंटे में दो गंटे में ए और भी मतलब 6,5,11 दूनी 22 पानी भरा होगा अब खुद बताओ तोटल कितना पानी भर चुका है आपका 28 पानी भर चुका है 60 में से अगर 28 पानी भर चुका है तो बचा पानी कितना आपका 32 अब ये 32 पानी कौन भरेगा ये 32 पानी भरेंगे बेटा तीनों लोग मिलकर कितना 6,4,10 और 5 पंदरा की रिट से 32 पानी भरा जाएगा कितना 15 की रिट से मतलब 15 दूनी 30 दो बटे आपका पंदरा वो ये ची समझ में आ रही 28 तो आपको बताना टूरी टंगी को भरने में कितना समय लगेगा दो और एक तीन तीन और दो आपका पांच पांच गंटे की समस्टिंग लगया इन मैंसे कोई नहीं कि पांच चार वाबन कैसे लग रहे हैं यार यह गलती हो गई यह गलती हो गई गलती क्या है कि यहां पर कुश्चन आप एक बार फिर से पढ़ो यह थोड़ा सा मिश्टेक है ये एक गंटा आएगा यहां पे ठीए ठीए तो आपका यहीं से लग गया था तो बच्छा हुआ एक गंटा बीखे के साथ जाएगा ठीक है यह हो जाएगा यह थोड़ा सा आप लोग करेक्ट करना इसे एक एक कार्यरत होने के आपको दो घंटे बात का वताना है मतलब यह तो स्टार्टिंग से लगा है और अखेला एक घंटे काम कर चुका है तो बचा हुआ एक घंटे भी के साथ करेगा ठीक है तो यहां पर क्या आएगा आपका पांच च्छे और यहां पर पांच और च्छे आपका 11 तो टूटल कितना हो जाएगा यहां पर आपका 17 अब आप और तीज मतलब 23 गंटे बावन मिन Grü 250 तो और 14 covenant यांसर आना चाहिए घंटे 24 अ और ही के दो घंटे के बाद है ठीक है अब बताव यहां तोक ऊछ मी दि ہیں ये चलो अगला सवाब lazos कि भरने वाले वाले पायक पूरी टंकी को जो ढख सकते हैं मतलब जो भरने वाला और खाली करने बाला बीस समय में खाली करेगा टोटल वर कितना आएगा बीस ठीक है रेट कितनी आएगी एक और रेट कितनी आएगी यहां पर आपकी दो यही आएगी ठीक है अब क्या करोगे दौना पाइब सुबह साड़े छे बज़े खुल दो बेटा सबसे पहले ही पानी भर जाएगा और बीस टंग की मतलब 20 गंटे लगेंगे यही समझ में आ रही 20 गंटे आपके लगने चाहिए हैं कि क्लियर है यहां तक अब आप खुद बताओ साड़े छे बज़े मतलब धाई बज़े मतलब धाई बज़े और आपसा नमबर एग सोनी यहां विजय ठक और चलो यहां तक कोई दिक्रत परेशानी आगे बढ़े अगला सवाल ए और भी ए और भी क्रमसा एक घंटे दो घंटे में पाइप को बहर सकते हैं सी भरेगों टंकी को एक घंटे 15 मिनट में खाली करेगा मतलब यह एक घंटे में ठीक है और भी इसे दो घंटे में खाली कर सकता है स्थी भरे हुई टंकी को एक घंटे 15 मिनिट को आप साथ घंटे में कनवर्ट करोगे 15 से काटों के चार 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 और पांच वट्टे चार यहीं मिलेगा पांच वट्टे चार ठीक है अब ए और सी को सुबह नौ पांच आएगा यहां पर पांच दूनी दस चार दूनी आठ आएगा यह ची समझ में आ रही यहां तक भी सारी चीज़े क्लियर है अब आजाव कंडिशन कर के ए और सी को सुबह नौ बजे खुल दो मतलब यहां पर क्या खिया जैसी नौ बजे सुबह की जैसी नौ बजे तो आपने क्या किया एक को खुला और एक के साथ आपने सी को भी खुल दिया ठीक है दो घंटे के बाद मतलब ग्यारा बजे आपको बतानी कब खाली हो जाएगी यह खाली करने का यह निकासी वाला है ठीक है एक बात बताओ 9 वजे से लिकर 11 वजे तक कौन चला एक और सी चला शेनती तो सोचे दिख़त परशान नी अब भी ऑर स्वाइब धमक एक तो यहां पर माइनस तीन पानी होगा मतलब। जितना भी अब उसे समया गया खाली करने का तो चार टंकी है आपके पास भरी हुई जिसे तीन की रिट से आप खाली करोगे तो यहां पर क्या करोगे एक सही एक वर्टे तीन मतलब एक घंटे बीस मिनिट मतलब 11 बच चुके हैं तो 12-20 पर आपकी टंकी पूरी खाली हो जाएगे कि यहां तक कोई दिक्कत परेशानी 12-20 पर पूरी टंकी यहां पर आपकी खाली हो जाएगे चलो आगे बढ़े अगला सवाल दो पाइप A और B 15 और 20 मिनिट में टंकी को भर सकते हैं दोनों पाइप आपको खोल दोगे चार मिनिट के पाद पाइप A को बत कर दो भरी टंकी को ठीके टंक को भरने में कुल कितना समय लगेगा तड़ा गला सवाल बदबुदार सवाल आंसर निकालो 15 ठीके यहां पर B 20 टोटल टंकी का वर्क निकालोगे तो कितना आएगा आपका साथ रेट निकालोगे चार और तीन ठीके जोनों पाइप एक साथ खोल दिये जाते हो चार मिनिट के बाद चार मिनिट मतलब एक समय में भरेंगे साथ तो चार मिनिट में कितना भरेंगे 28 पानी 28 पानी भर चु तो यहां पर साथ का मल्टिप्लाई करोंगे तीन से काटोंगे दो मतलब 1040 थीकश चालीस आना चाहिए तीन एकम 3, 30, 10, 40 आना चाहिए, ठीक है, टोटल पूचेगा, क्या, टस, 14, 40, अगर टोटल टाइम पूचेगा, पिल कितना समय लगेगा, 10 समय फोस्चे, किन धोल कि चार समय पाईप की तिरिजया का बर्ग के अनुसार पाईपाँ में पानी का परवा कि दर का अनुपात प्रतिलॉमित ब्दला जाता है पानी अगर ह संतिमीटर नीगा अगर उल्ला को इस नीग आप्सन नंबर के आना चाहिए डी यहां था कोई दिक्कत परेशा नहीं कि यहीं तो खेल है वाह राजवीर भगेल चलो बढ़े आगे अगला सवाल तो यदि टंकी में लगे दो पाइप एक साथ कारण रहा था हूं तो बारा गंटे में टंकी भर जाती है यदि एक दूसरी पाइप से दस घंटे जल्दी भर देता है तो आपको बताना है कि दूसरा पाइप इसे से दस गंटे जल्दी भरतेगा जल्दी भरतेगा मतलब यह एक्स होगा तो यह कितना हो जाएगा एक्स प्लस 10 यहाँ तक ही कहानी आपने दिखे अब आपको नहीं दिखने है और आपको आना एंअ आप्सेन के पास कैसे बेटा यहां पर अगर कि तीस होता ठीक है यहां पर अगर यह वीस होता तो यहां पर कितना हो जाता यह 30 समझ में आजहीं कि ठीक है इनका टोटल आप बढ़ कुंगे इस तोटल वर्क लोग है इनका तीन आईगा इनका दो आएगा पांच आएगा 5 से काट वेगा 12 बिल्कुल कंडिशन सेटिस्फाइड तो आपसे नमबर टी कि यहां तक कोई दिक्कत परेशान नहीं कि दूसरे पाइप का बता ना दूसरे पाइप का तीस है ठीके अरे बीस नहीं आएगा दादा एक बार फिर से समझो यदि एक टंकी में दो लाइब दो नल लगे हुए ए जल्दी एक पाइप दूसरे से 10 गंटे जल्दी बरेगा अगर यह तीस समय लेगा तो तस गंटे जल्दी बरेगा बीस घंटे में भर देगा खतरनाक इंसान चलो आगे बढ़े अगला सवाल पानी से भरी हुई 12 बाल्टियों की एक टंकी भरी जाती है जबकि प्रतेक बाल्टी 13.5 लिटर की है बताओ भाईया चैन दूल पड़ा होगा ना 12 बाल्टी है एक बाल्टी की धारता कितनी है 13.5 और ऐसे ही 9 लिटर की छमता वाली आपको कितनी बाल्टियां लगानी है बाईस आप कोईंट को उड़ा दो यहां पर 0 लगा ठीक है तो 9 से काट तो 9 एक कम 9 9 5 45 ठीक है पांस से काट तो 5 2 10 5 3 15 दो से काट तो कितनी बार 6 तो 6 और 3 18 मतलब आपसे नमबर 20 सवाल का क्या आना चाहिए ये करेक्ट अंसर अठारा आएगा चलो बढ़े आगे अगला सवाल एक नल किसी पानी की एक टंकी को 40 मिनिट में भर सकता है दूसरा नल भरी हुई टंकी को 60 मिनिट में खाली कर सकता है गलती से दूसरा नल बंद किये बिना पहला नल खुल दिया जाता है तो टंकी को भरने में कितना समय सब्सक्राइब कि टोटल बर कितना आएगा 120 ठीक है यहां पर कितना आएगा तीन और यहां पर कितना आएगा दू बेटा दोनों को भरों के एक की रेट से मतलब 120 अब बताओ यहां था कोई दिखत परेशान नहीं राजेस भाइसाब का अंसर आता हुआ अजीत भाइसाब का अंसर गलत आता हुआ कि अगला सब्सक्राइब एक नल किसी टंकी को 16 मिनिट में भर सकता है दूसरा नल इसे उसी टंकी को 8 मिनिट में खाली कर सकता है यदि टंकी का एक वटे दो बाग भरा हुआ है और दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है तो टंकी भरेगी या खाली होगी ठीके तो आपको बताने बेटा समय कि पवन सिंग सोहन पालिवाल यार बात बताओ एक टंकी 16 मिनिट में दूसरा नल इसे आठ मिनिट में खाली कर सकता है मतला भरी टंकी को ठीक है टंकी का गैपिसिटी 16 जेख यार अगर रेट खाली का ने की चाता है तो टंकी भरेगी तो बिलकुल निए भाई साथ है अब टंकी खाली होगी और किस बैलनसिसी से खाली उगी एक के बैलनस sub prevention खाली lengthy तो Solomon मतलब एक बटे दो टंकी को भरू मतलब टंकी आपकी आठ भरी हुई थी एक की रिट से खाली करोगे तो आठ मिनिट में आपकी खाली हो जाएगे और सा नंबर कि यहां तक कोई दिक्कत परिशानी मजे आ रहे हैं इससे बार एक पुशन नहीं जाएगा जितना मैं आप तो घरबा रहा हूं यह मैक्सिमम लेवल है हर टाइप की हर वेराइटी की सवाल मैंने यहां पर कवर आपके करा दिये इससे बार एक भी सवाल नहीं जाएगा पहले पहले नल की चमता दूसरे नल की चमता का तीन गुना है अगर रेट की बात करोगे यह ताइम छोड़ो यहां पर रेट की बात करोगे स्वाठी मीला करो तो अब मिलेख कर 20 घंकी को भर सकते और दौनों की मिला कर रेड कि कि सबसे पहले तो निकालो टोटल वर्क कितना आएगा बीस मल्टिप्लाइड में आपका चार यही आएगा ठीक है और तीन की रेट सिखा भरेगा तो चार दूनी आठ असी बटे तीन ऑप्सन नमबर असी बटे तीन चलो आगे बढ़े अगला सवाल और भाई सबसफाई अप लोग रात में कर लिया करो दिन में मत किया करो दिन में क्लास लिया करो ठीक है साथ सबसफाई तो आपकी रात में भी हो जाएगी राजपाल कुस्वा यह वाला को सवाल हो चुका है ने अब भी कराय था ही रिपीटेट है ठीक है 120 इसका अंसर आयता ऑप्सन गलत है यहां था कोई दिख्कत परेशानी हाँ यह वाला सवाल आपका रिपीटेट है हाँ कि चल आगे बढ़ें अगला सवाल यह वाला भी मुझे रिपीटेट है नहीं यह रिपीटेट नहीं है कि यह बात बताओ दो पाई में 15 घंटे ठीक है दूसरा पाई 12 घंटे तंकी को बरेगा तीसरा पाई भरी टंकी को चार गंटे में खाली करेगा बाइस आप सबसे पहले निकालो इनका क्या टोटल वर्क, LCM ले लो 12, 15 और 4 का LCM लोगे 60 आएगा यहां का कोई दिक्कत परेशान नहीं अब अगर आप इनकी रेट निकालोगे, रेट निकालोगे तो 15, 4, 60, 12, 50, 60 और यहां पर आपका कितना आएगा यहां पर कोई दिक्कत परेशान नहीं अब समझे ना आठ नो 11 बजे करके सारे ननों को उपन करो, मतलब यह सी 8 बजे जैसे 8 बजे आपने क्या किया, एक को उपन कर दिया ठीके, और जैसे 9 बजे तो आपने क्या किया, एक के साथ बी को भी उपन कर दिया, जैसे 11 बजे एक को उपन किया, बी को उपन किया आपने सी को भी उपन कर दिया यहां तक वी दिक्कत परेशान नहीं अब समझना एक घंटे में एने कितना भरा होगा तो यहां पर मिलकर अठारा पानी मतलब तोटल आपकी टंकी 22 भर चुकी है है तोटल आपकी टंकी कितनी वर चुकिए बाइख अब देखना कहानी अब तीनों नल खोल दिया मतलब यह नो की रेट से भरेंगे और यह 15 की रेट से खाली करेंगे मतलब तंकी में आप 6 की रेट से खाली की जाएगी तंकी आपकी चेकी रेट से खाली की जाएगी अब आप खुँझ आप को उप्से को और अब को उब्हुप नहीं रहाएं पर चलो दो त्होड़ से लिक रहा है शहारके 40 मिनिट 3 गंटे 40 मिनिट का मतलब यह है कि बाइस 12 बच्चों की है 2 बजकर 40 मिनिट पर आपकी पूरी तंगी खाली हो जाएगी 2 बजकर 40 मिनिट पर यह Пूली तंगी हो जाएगे अब बताओ यहां तक कोई दिखत परेशानी क्लियरे यहां तक चलो बढ़े आगी अगला सवाल अगला क्या है एक छेद द्वारा तंक भरी टंकी आठ गंटे में खाली कर दिया जाता है ठीक है यह आपका निकासी नल है मतलब 8 गंटे में खाली करेगा और भरी टंकी में 6 लीटर प्रती मिन्यट की दर्से टंकी को भरने वाला नल खोलने पर 12 गंटे में टंकी खाली हो जाती है, मतलब यह आउशा क्या एक टंकी आप दूसर की आपे भरी टंकी को भरेगा कीस रेच से भरेगा 6 लीटर अगला अभी मिनिट की रेट से और दोनों नलों को जब एक साथ फोल दोगे तो टंकी आपकी बारा घंटे में खाली हो जाएगे तो बिटा आपको बदाना टंकी की धारिता क्या है बताओ धारिता मतलब टंकी का टोटल कैपेसिटी कितना होगा अब बताओ 4500 सारुखान का अंसर आ गया सबसे पहले टोटल वर्क निकालो कितना आएगा टोटल वर्क 24 ठीके रेट निकालो अब समझे न एक बात बताओ यह तीन की रेट से खाली करेंगे लेकिन हुई रेट से कितनी हुआ के वाल दो की रेट से खाली मतलब एक कही न कहीं अब आपको पता चल गया भरने का रेट मतलब 24 अगर टंकी होगी एक की रेट से भरी जाएगी मतलब आपको 24 हमाई लगेगा क्या यूनिट लगेगी यहाप ठीक है घंटे लगेंगे 24 घंटे अब खुद सोचो एक मिनिट में आप 6 लीटर पानी टंकी में डालोगे तो ए 8640 मतला option number 20 सवाल का correct answer सबका answer गलत सबका भाई सब इनका multiply करना क्या 66 36 होगा और 24 ठीक है 64 24 24 24 मतला दो कहरी करोगे चार तीन बारा तो 14 24 26 26 मतला दो कहरी करोगे 8 864 आएगा और एक 0 कहां से आपका 45 तो आ जाएगा सबका answer गलत आ रहे सबका दिमाद तो किसी के पास ही नहीं यहां था कोई दिख्कत परेशान नहीं क्लियर है option number 20 सवाल करके आना चाहिए correct answer यह कोन है भाई easy question करवाती है बस अगला सवाल नल किसी होज को 20 मिनिट में भर सकता है जबकि नल इसमें पांच लिटल प्रति सेकेंड की दर से पानी बाहर फेकेगा पूर्टे खाली होज को दोनों नल एक साथ फोल दिये जाते पर जाने पर सौ मिनिट में सौ मिनिट में होज आपका भर जाता है आपको बता नहीं है टैंकी का कैपेसिटी मतलब छमता कितनी होगी बताओ कि यह एक बात बताओ सबसे पहले यह कोई नल होगा बीस मिनिट याद रखना यहां पर कि यूनिट का ही खेल है बीस मिनिट में टंकी को भरा जा सकता है जबकि एक दूसरा नल है कि जब पूरी टंकी खाल ली हो ठीक है और दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए मतलब एक के साथ आपको भी को भी खुलना पड़ेगा तो टंकी आपकी सौ मिनिट में सौ मिनिट में भर जाती है तो आपको बतानी सौज की छमता क्या होगी ठीक है समझना कैसे निकालोगी सबसे पहले बेटा आप लोग निकालो इनका टोटल वर्थ कितना आएगा मान के चलो हंड़ेट कितना आएगा हंड़ेट अब एक बात बताओ यहां पर कितना आएगा पांच ठीक है यहां पर कितना आएगा आपका एक अब खुद बताओ यहां पर आप टंकी में भरना चांते थे पांच लीटर लेकिन जा रहा है कि अवाल एक लीटर मतलब चार लीटर टंकी का पानी फैल गया जो निकासी नल था वो चार की रेट से टंकी को खाली करेगा तो बैटा यहां पर 100 लीटर की टंकी थी 100 यूणिट की टंकी थी 4 लीटर से खाली होगी मतलब 25 समय लगेगा और समय कौन सा लगेगा मिनिट का लगेगा मतलब 25 मिनिट लगेगी क्योंकि यूणिट अभी तक जिसमें आपको बर्क किया हुथी मिनिट की अब आप खुद दो बताओ ये एक सेकेंड में पांच लीटर पानी बार फेकीगा तो पूरा एक मिनिट में साथ का मुल्टिप्लाई करना पड़ेगा और पच्छीस मिनिट के लिए यहां पर आपको 25 का मुल्टिप्लाई करना पड़ेगा तो यहां पर कितना है गाई छेपंजे 30 25 सबसे अच्छा टाइप यहां पर आपको तंकी का धारता बताना हो या तंकी का कैपिसीटी बताना हो ठीक है यहां तक कोई दिक्कत परहिशा नहीं बड़े आगी बस इसके अलावा कुछ भी नहीं है यह आपका सवाल उसी टाइप में ठीक है बताओ कि अच्छा रीजनिंग का जो आपका क्लास है ना आज वह साड़े आठ बजे होगा आठ बजे नहीं होगा थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही सर के साथ तो इसी लिए टाइम चेंज हुआ है तो आज आप आठ बजे नहीं साड़े आठ पर चुड़ना प्रॉब्लम नीचे लिंग जो आपको देखे रखे न उसमें टाइम आपका अपडेट कर दिया गया है तो साड़े आठ पर होगा आज आपका क्लास ठीक है एक पाइप एक टंकी को क्रम साथ ठीक है 20 मिनित में और यहाँ पर आपका बी 24 मिनित में टंकी को भर सकता है ठीक है एक निकासी पाइब तीन गेलन प्रती मिनिट मतलब निकासी नन होगा तीन गेलन का प्रति आपका मिनिट कर सकता है तिल्का sulphन compressor को एक साथ खोल दिया जाए मतलब एक उसके सादए वी और उसके साथ से तो 5-15 मिनिट में यापकि ऑग छाएगी सबसे पहले न इनका टूटल बर निकाले टूटल वर्क लो जाएगा अब वर के साथ फीट बीन organise कालो तो सेर्टों 5 और यहां पर कितना आये के 120 कि यहां पर कोई दिक्कत परेशान नी इन दौनों को अगर चालू करते तो 11 टंकी में एक समय में पानी जाता लेकिन गया कितना के वल आठ वाकी तीन कहां गया बेटा बह गया मतलब निकासी नल से निकल गया तो तीन की रेट से खाली करेगा तो 120 लीटर तीन की रेट से खाली करने के लिए टोटल इसे कितना समय लगेगा चालिस समय लगेगा यही समझ में आ रही यह बात हो रही है मिनिट की आप खुद बताओ तीन गैलन एक मिनिट में तो 40 मिनिट में इन्होंने कितनी टंकी को खाली किया होगा 120 गैलन मतला option number 30 सवाल का क्या हो जाएगा करे एक बार पूछ लोग फिर हम लोग बढ़ेंगे आगे कि यहां तक कोई दिक्कत परेशानी इतने बैराइटी के आपके सवाल बनती है पाइप एंट सिष्टन में ठीक है मैंने सारी बैराइटी आपकी यहां पर कवर करा दी इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा अगर आप कोई किताब भी उठाके देखोगे तो उसमें 12 से 15 सवाल ही मिलेगी आपको यह पाइप एंट सिस्टन के यहां पर कम लोग ने तीस सवाल लगा दिये हैं कि ठीक है चलो बढ़े आगी अब हम लोग एक बाट टाइम एंड वर्क के सवाल देख लेते हैं जो हम लोगे कल छूट गए थे ठीक है सिवानी गुपता सा आया सर साया सर टंकी की धारिता क्या है सर टंकी की धारिता बता दो भाई साब 120 लिटर एक सो बीस गैलन होगी औप्शन नमबर सी ठीक है अगे गरेंदर यादर जी सर कचु समझ में ना आओ हमें तो काई निक पर समझ में आओ दिमाग का रखिया यह दिमाग नहीं बेटियाओ महीं धरों काई नहीं कचु समझ में आओ पूरों समझ में आएगों बड़े गदाई इसान लो चलो आगे बढ़ो अगला सवाल टाइम इंड वर्क का ठीक है एक बात बताओ ए और भी मिलकर एक काम को बारा दिन में कर सकते हैं बी और की से 16 दिन में कर सकते हैं पहले ए इस पर पांच दिन काम किया फिर भी ने इस पर 7 दिन काम किया से सकार सी ने इस पर 13 दिन किया ऑँ अब आपको बताना है कि सी अकेला इस कारे को कितने दिनों में पूरा करेगा बताओ 24 देज हुख है कि अगर अगरण के इस वह एक बात बनागु Unity इस अगम इस टाइप के सवाब दो तरीक की से सवार कर सकते हो सबसे जैसे यह यहां पर कितना आएगा तीके याँ पर कितना मारा और दूसरा में यह और तो है यां पर कितना 48 इस rate में 2 लोग आएंगे इस rate में भी आपके 2 लोग आएंगे हुआ क्या आपको इनको इस तरीके से बाटना था कि यहां पर A ने पहले 5 दिन काम किया ठीके और फिर यहां पर B ने 7 दिन काम किया ठीके और यहां पर फिर C ने 13 दिन में काम पूरा खतम किया अब इस rate को ऐसे यहां पर आएगा और यहां पर भी यहां पर भी आएगा यहां पर सी समझना अगर मैं इसे तीन दे दूंगा तो इसे एक देना पड़ेगा अगर बी की एक है तो यहां भी एक होगी तो सी की आपकी कितनी हो जाएगी दो इस तरीक से आपको रेट को बाटना पड़ेगा एक दिन में दूंकल करें की थी तो यहां पर कितना तो आपका काम था मतलब जो आपने रेट बाती थी वह पूरी आपकी रेट रह दाएगी एक सी की रेट आजाएगी आपकी 2 आप और अगर आपको लग रहे कि एससे रेंट बाठ सकते आप दूसरा कोई रेट बाठके यह समझ में आ रही टोटल वर्क आपका 48 हो गई नहीं अब आपको बताने कि अकेला कितने दिन में पूरा किया हुआ आपको सबसे पहले आप ऐसे नहीं कर सकते थी कि इनको दो रेट बाट दी अगर चार तो आपको बाट ना चाओन अच्छे नहीं तो रेट को थोड़ा से बाटना पड़ेगा ठीक कैसे आपको बाटने हैं तो टोटल वर्ग आपका पूरा होना चाहिए ठीक है तो यहां पर कितना आएगा आपका तीन यहां पर एक यहां पर दो आप देखना दूसरा तरीका मतलब यहां तक अगर आप सॉल्ब कर लोगे तो अब दूसरा तरीका यहां पर क्या बोला कि एक और बी पांच दिन करेंगे अब इक बात बताओ एपांच दिन कर रहा है लेकिन तो साथ दिन कर रहा है न तो बी को यहां पर दो दिन कर वाँ लेकिन बी को अकेला मत कर वाँओ ली को सी के साथ कर वाँ है अगर इक Was लेकिन उन पानच दिन नों के लिए उन इसमें पांच दिन और ब्चा होगा एक ऐसाध किए तो बचा हूगा किद बचा ऑगा तो सी टोटल तेरा दिन लेगा लेकिन दो दिन लगा चुका है तो ग्यारा दिन आपके बचेंगे अब एक बात बताओ ए और भी की मिलाकर रेट कितनी यहां पर चार ठीक है और पांच दिन में कितना किया होगा बीस काम आपको ज्यादा दिमाग लगाने की भी जरूवत नह यहां पर दो दिन में कितना किया होगा ठीक है दो दिन में कितना किया होगा छे तो टोटल 26 काम हो चुका है अब आप खुद बताओ 48 में से 26 काम हो चुका है बचा काम कितना 22 और वो किसको करना है ग्यारा दिन में मतलब कितने की रेट से करेगा दो की रेट से करेगा अगर सीखी रेट दो अगर सीखी रेट दो है तो अलतालिस काम दो की रेट से होगा कितना 24 दिल लेगा यहां था कोई दिख्कत परेशानी दोनों तरीके मैंने आपको बता दी यह हिटें ट्राइल वाला मतलब थोड़ा से वैल्यू एज़्यूम करना पड़ेगा दूसरा आपका कौन सा इस तरीके से ठीके चलो अगला सवाल एक आदमी अत्वा तीन औरतें एक अत्वा का मतला हुदा या तो एक आदमी को बिला लो या फिर दो और तीन लड़कों को बला लो और इन्हें 55-55 दिन काम कर वाओ ये काम को पूरा कर देंगे ठीक है तीन लड़कों को जबी भी यासी चीदे आए बिटा आपको अगर इनकी रेट निकालने का मैं बोल लो तो आप क्यासे निकालती हो आपको भी पता है आदमी को झुपाओ दो और तीन को मैल्टिपलाईं करो चे महला का निकालना तो महला को झुपाओ तीन और एक तीन ठी और यही पूरा काम एक आदमी एक और और बच्छा को करना है मतलब दोनों ृतिप्टर को मिला लिए कितना ग्यारा कीृत से काम होगा तो ग्यारा की रेट से काम होगा ग्यारा से काटो गए 5-5 तीस मतलब तीस दिन लगेंगे कि और अप्सन नमबर भी 30 32 को 30 दिन सरमाव सही है का हाँ लला सही है त्याओ चलो आगे बढ़े 10 आदमी तथ 15 लड़के एक काम को 15 दिन में पूरा कर सकते हैं तो 16 आदमी 16 आदमी ठीक है 16 आदमी प्लस 20 लड़के 20 लड़के इससे 3 गुणा काम कितने दिन में पूरा करेंगे बताओ तो सबसे पहले एक काम करो यहां पर सबसे पहले एक काम करो आगे की नाइन करो जबकि तीन आदमीयों का दो घंटे का काम उतना ही होगा जितना पांच लड़के का तीन घंटे का काम मतलब यहां पर पांच रख दो यहां पर कितना आएगा आपका तीस मतलब पचास और तीस असी टोटल काम कितना हो जाएगा एक आदमी पांच की रिट से करेगा एक बच्चा श्री एक बच्चा हुआ यहां पर करेगा 16&80 दूनी 40 तो यहां पर मिलाओगे कितना 120 कर फिस कि जीरो से जीरो गाटो से इन से काटो के चार वर चार से लुजा ऑप्तरा गोली 30 प्शrias कि अप्सरली निया आप साम लिखें ऐट को कि यहाँ तक को दिखत परेशानए दॉठ नहीं है चलो अगला सवाल कि कि चलो अगला तवाल है ए तथा बी किसी दीवार को 10 और 15 में बना दिन में बना सकते हैं यदि दोनों एक साथ काम करें है ठीक है जैसे देखना ए और बी है कि 10 और 15 टोटल वर कितना आएगा तीस ठीक है तो यहां पर 15 दोनी तीस दस दोनी आदा सवर तीन तीस टाइम पता चल गया रेट पता चल गई अब बताओ दोनों एक साथ काम करें तो काम समाप्त होने के कितने दिन पूर्व बी को काम चोड़ना चाहिए मतलब इन दोनों ने साथ में मिलकर काम किया और यहां तो कितने दिन पहले कौन काम छोड़ेगा बी काम चुड़ेगा ठीक है मतलब एक काम अकेला करेगा कि पूरी दीवार आपकी 8 दिन में बने हुँग और ने तो पूरा पहले दिन एक सेले के तक किया होग मतलब थी एक तो तोटल 24 काम किया होगा अगर तीस में से 24 काम ए ने अखेले किया तो बचा काम करेगा बी करेगा और इधर करेगा किस रेट से करेगा दो की रेट से करेगा मतलब यहां तक का टोटल टाइम आएगा तीन तो यहां तक का टोटल टाइम कितना आएगा पांच क्या पूछा है आप से कितने कि दिन पूर्व पांच दिन पहले छोड़ा होगा मतलब अप्सन नंबर एया आएगा कि यहां ता को दिखत परेशानि तीन अंसर गलत है ओर तीन अरे पूर्व का बताना है वेटा काम समाप्त यदि आपको बताना क्या है कितने दिन पूर्व काम समाप्त होने मतलब से यहां पॉइंट तक आपको टाइम बताना है तो 5 आएगा तीन सबका अंसर गलत है एक ठीक है थोड़ा लेंगविज को भी आप पडो तीन आंसर गलत है ऐसे अप जो आफ बचता है एक लाष्ट टाइपचेगा वह एक बार देख प्टीक है था इसके बाद इंड वर्घ और आपको आज करा दिये यहां पर टाइम कितना आएगा 36 ठीक है यहां पर कितना आएगा आपका आपका बाहतर तो टोटल वर कितना आएगा आपका 126 ठीक है अगर इनका मेटा 126 ठीक है तो यहां पर कितना आएगा 6 यहां पर कितना आएगा 4 और यहां पर कितना ती यह आएगा अब समझना कंडीसन समजो हुआ कि टीनों ने एक साथ मिल कर काम को करना मैं चुन,- कीग ठीक है ठीक है काम समाप्ठ होने के 8 दिन पहले ए और 12 दिन पहले बी काम को छोड़ लिया इक बात बताओ काम यहां पर समाप्ठ होangen गया बारा दिनपहले अगर काम को छोड़ दिया होगा तो यहांपर कौन बचहिए आपका A और 3 और काम समाप्थ होने के आठ दिन पहले ए मतलब यहां से लेकर यहां तक यह ओंगे आठ दिन यह कौन चुड़ा यहां पर आपका तो यहां पर कौन बचेगा आपका सी मतलब ए और सी ने यहां पर 4 दिन तक काम किया ठीक है कि यहां तक को दिक्त पर एक वह क्या पिससे स्मूंज़ो काम समाप्थ होने के 12 दिन पहले बी चोड़ दीया तो बचे होंगे यह और सी काम समाप्थ होने के vibes और सी मेंसे अब और बचेगा आपके पास केवाल सी यहां तक को दिक्रूट अब सत्मूल सी यहां आठ दिन अकेला करेगा मतलब तीन की रेट से तो आठ तीन चौविस काम सी ने यहां पर किया होगा ए और सी मिलकर 6 और 3 9 की रेट से करेंगे 4 दिन 9 और 4 आपका 36 तो तोटल यहां पर कितना काम हो जाएगा आपका 60 काम हो जाएगा अब अब थुद बताओ 216 आपका काम था 60 काम हो चुका है तो बचाय काम कितना 156 यह 156 काम होगा इस साइड और कौन करेगा यह तीनों लोग करेंगे 6 4 और 3 की रेट से मतलब 13 की रेट से तो तेरा एक हम 13 तेरा दूनी 6 बारा दिन तक इन लोगों ने तीनों ने 7 में काम किय भी आओगा तो पूरा काम कितने दिन हुआ बारा बारा चॉबिस मतलब और नमबर सी अब बताओ यहां तक कोई दिखत परिशानी 24 आएगा क्लियर यहां तक है यह सवाल थे अपके पूरे टाइम और क्वरके और पाइप एड्स सिस्टन के ठीक यहां तक मैंने कोई कि यहां तक कोई भी मैंने आपको टाइप नीछ फोड़ा इसाल बेस आपको कबर कराए ठीक है अंब ने आपयार के सवाल ने आपको पर एसान रहे है को ज से गाओं की हो लड़की नहीं मोड़ा मोड़ी कि मोड़ा मोड़ी खाए बीड़ में क्या चलो वीडियोग आप लोग को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना है अब भी तक अगर आप लोगो नहीं लाइक नहीं किया तो आप लोग लाइक ज़रूर करना फीडबेक हर किसी का कमबल सरी है देना कमबल खरें आप क्लास का फीडबेक डिया करो लेबल आपको इसा लगता है सारी चीज़ने आप करो ठीक है उससे हम क्या करेंगे आगे की जो क्लास से साएंगी उनमें सुधार करेंगे इंप्रूमेंट करेंगे ठीक है चलो मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट सेशन में और हाँ याद रखना आज आठ नी साड़े-8 बजी से रहेगा आपका नौन बर्वल रीचनिंग का ठीक है आपका क्लास और हाँ लाइप पोल ट सेम टाइम परूँ